किसान के आंदोलन को अपना साथ दे रहे हैं कि इजरिवाल सिंगू बॉर्डर पहुंचे हैं तो अखिले श्यादव भी आज किसानों के नाम पर अपनी सियासत चमकाने में जुटे हुए हैं इस वर भी आपको जानकारी देंगे लेकिन आप पहले सुनी अर्विन के में साथ रहे हैं आपको याद होगा कि शुरू शुरू में जब किसान बॉर्डर पर आए थे तो गेंद्र सरकार ने दिल्ली पुलिस ने हमसे दिल्ली के नौ स्टेडियम जेल उस टाइम मेरे उपर बहुत दबाव डाला गया चारो तरफ से कई फोन आये खुब दबाव बनाया गया कि किसी तरह से हम परमिशन दे दें उनका पूरा प्लान था कि किसानों को दिल्ली आने देंगे और फिर उनको वहां से पकड़के उनको स्टेडियम में डाल देंगे और स्टेडियम में पड़े रहेंगे लेकिन हम लोगों ने उनकी बात नी सुनी उनको पर्मिशन नी दी और मैं समझता हूं इससे आंदोलन को मदद मिली उसके बाद से लगातार हमारी पूरी सरकार हमारे MLA हमारे पार्टी के कारेकरता हमारे मंत्री गन मैं खुद हम लोग एक सेवादार की तरह किसानों की सेवा करने में लगे हुए है आज بھی मैं यहाँ पे मुख्यमंतरी के तور पे नहीं आया, मैं एक सेवा दार के तور पे आया हूं, सेवा करने के लिए आया हूं, किसानों की सेवा करने के लिए आया हूं किसान 24 घंटे मेहनत करके खून पसीना बहाके अन उगाता है हमारे लिए हमारी सेवा करता है आज किसान मुसीबत में है हम सब का पूरे देशवासियों का फर्ज है कि किसानों के साथ खड़ें और उनकी सेवा करें तो मैं आज सारी सुविधाओं का जाईजा लेने आया यहां पर यह टॉइलेट्स हैं यह मैं देखा साफ सफाई ठीक है उदर पानी की विवस्था है बतारे अंदर तक पानी जानी पा रहा तो आज यह मोटर वगएरा और पाइपलाइन लगा के अंदर पानी ले जाएंगे उदर रहने की विवस्था देखी किचन भी देखी एंबूलेंस भी देखी किसानों ने कहा कि इंतजाम से वो सैटिसफाइड हैं लेकिन मैं लगातार संपर्क में हूँ हमारे जर्नेल सिंग यहापे जो अम्मेल हैं कल रात को यहीं सोए हैं वो उनके समर्थन में पूरी र आम आदमी पार्टी कल जो किसानों ने आठ तारिक को भारत बंद का अहवान किया है आम आदमी पार्टी पूरी तरह से उसका समर्थन करती है और सारे कारेकरता हमारे इसमें पार्टिसिपेट करेंगे पूरे देश भर में और मैं उमीद करता हूं कि पूरे शांतिपून तरीके से पूरे देश के अंदर सब लोग इसमें शामिल हूँ, मैं पूरे देश के लोगों से अपील करता हूँ कि सब लोग इसमें शामिल हूँ, मैं पूरे देश के लोगों से अपील करता हूँ, कि सब लोग इसमें शामिल हूँ, आपको चार मंडियों को बदला गया है, कि इसको कर दीजिए क्योंकि इनकी पूरी प्लानिंग ये थी केंदर सरकार की उस टाइम कि इनको अंदर आके और उनको स्टेडियम में सब को डाल दिया जाएगा और इस तरह से अंदोलन खतम हो जाएगा लेकिन हम लोग ने भी अपनी आत्मा की आवास सुनी कई वार ऐसा ह अपने अर्विन के जिवाल को सुना और अखलेश यादव